Muqaddar Ka Sikandar की shooting के दौरान जब Amitabh से हुई एक गलती, नाराज विनोद खन्ना ने लिया था बड़ा फैसला। विनोद खन्ना आज भले ही हमारे बीच नहीं हैं, लेकिन उनकी यादें आज भी उनके चाहने वालों के दिलों में बसी हुई हैं। विनोद खन्ना के अभिनय के लोग कायल थे, उनके चाहने वाले उनकी फिल्मों का भी बड़ी बेसब्री से इंतजार किया करते थे। आज हम आपको विनोद खन्ना से जुड़ी एक ऐसी बात बताने जा रहे हैं जिससे शायद आप भी अनजान होंगे। महानायक Amitabh बच्चन और विनोद खन्ना की जोड़ी ने सत्तर के दशक में सदी में बॉक्स ऑफिस पर कब्जा ही कर लिया था। दोनों ने मिलकर एक से बढ़कर एक फिल्में बॉक्स ऑफिस को दी थीं। इस जोड़ी को काफ़ी पसंद भी किया जाता था, लेकिन दूसरी ओर चर्चाएं हमेशा यही होती थी कि विनोद खन्ना हमेशा Amitabh बच्चन पर भारी पड़ रहे हैं। कहा तो ये भी जाता है कि उस दौर में विनोद एकमात्र ऐसे एक्टर थे जो Amitabh को टक्कर देते थे। लेकिन साल 1978 में आई फिल्म Muqaddar Ka Sikandar की shooting के दौरान ऐसा क्या हो गया था कि विनोद खन्ना Amitabh से इस कदर खफा हुए कि उनके साथ फिर उसके बाद कभी साथ काम किया ही नहीं। सबसे पहले आपको उन पांच फिल्मों के बारे में बताते हैं जिसमें विनोद खन्ना Amitabh पर भारी पड़ गए थे। साल 1975 में आई फिल्म जमीर, 1976 में आई फिल्म हेरा फेरी, 1977 में आई फिल्म परवरिश, 1977 में आई फिल्म अमर अकबर एंथनी और 1978 में आई फिल्म Muqaddar Ka Sikandar में Amitabh बच्चन और विनोद खन्ना एक साथ नजर आए थे। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इन पांचों फिल्मों में विनोद खन्ना Amitabh बच्चन पर भारी पड़ गए थे। दरअसल Amitabh बच्चन जब इंडस्ट्री में आए थे तब विनोद खन्ना पहले से बॉलीवुड में अपनी पहचान बना चुके थे और लोग विनोद खन्ना के अभिनय के दीवाने थे। लेकिन साथ में इतनी सारी फिल्में करने के बाद ऐसा क्या हो गया था कि विनोद खन्ना ने Amitabh से दूरी बना ली थी। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो Muqaddar Ka Sikandar की shooting के दौरान Amitabh बच्चन को विनोद खन्ना पर एक गिलास फेंकना था और विनोद को उस गिलास से बचना था, लेकिन डायरेक्टर ने जैसे ही एक्शन कहा Amitabh ने जोर से ग्लास को विनोद खन्ना पर फेंका, लेकिन विनोद सही समय से झुक नहीं पाए और ग्लास उनके चिन ठुड्डी पर जाकर लगा, जिसके बाद उनका चेहरा लहूलुहान हो गया था और उन्हें सोलह टांके लगे थे। कहा जाता है कि इसी घटना के बाद विनोद खन्ना ने एक बड़ा फैसला लिया था। उन्होंने फिर दोबारा कभी Amitabh के साथ काम नहीं किया और उनसे दूरी बना ली थी।